सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं AROH भाग दो के गद्य खंड का छठा पाठ, जिसका नाम है नमक, जिसे लिखा है रजिया सज्जाद जहीर ने। रजिया सज्जाद जहीर का आधुनिक उर्दू कथा साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। इनका जन्म पंद्रह फरवरी सन उन्नीस सौ सत्रह को राजस्थान के अजमेर जिले में हुआ था। उन्होंने बी ए स्नातक की शिक्षा घर पर ही रहकर प्राप्त की। उसके पश्चात उनका विवाह इलाहाबाद के एक संपन्न परिवार में हो गया था। विवाह के बाद उन्होंने ससुराल में रहकर ही उर्दू से एम ए की परीक्षा उत्तीर्ण की और उन्नीस सौ सैंतालीस में अजमेर से लखनऊ आई और वहां करामात हुसैन गर्ल्स कॉलेज में उर्दू पढ़ाने लगी। सन उन्नीस सौ पैंसठ में उनकी नियुक्ति सोवियत सूचना विभाग में हुई, जिसके कारण उनको विदेश जाने के कई सुअवसर प्राप्त हुए। अठारह दिसंबर सन उन्नीस सौ उनासी को उनका देहांत हो गया था। इनकी प्रमुख रचनाएं इस प्रकार हैं। इनका एकमात्र उर्दू कहानी संग्रह है जर्द गुलाब। इसके साथ साथ इन्होंने उर्दू में बाल साहित्य की भी रचना की। कई भाषाओं में उर्दू से कुछ पुस्तकों का अनुवाद भी इन्होंने किया। तो आइए बच्चों, आज पढ़ते हैं पाठ नमक। रजिया सज्जाद जहीर द्वारा लिखित प्रस्तुत कहानी भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद दोनों देशों के विस्थापितों के दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है। इसमें मुख्य रूप से यह बताया गया है कि व्यक्ति ने जिस मिट्टी में जन्म लिया है वही उसकी मातृभूमि कहलाती है, जिससे उसका प्रेम होना नितांत स्वाभाविक होता है। इस कहानी में सिख बीबी जो विभाजन के समय से भारत में रह रही हैं, आज भी अपनी जन्मभूमि लाहौर को अपना वतन मानती हैं। वह पाकिस्तान जा रही हैं और साफिया से लाहौरी नमक लाने की विनती करती हैं। तो साफिया लाहौर अपने भाइयों से मिलने के लिए जा रही हैं। उसी समय उनकी मुलाकात पड़ोस में रहने वाली एक सिख बीबी से होती है, जो मूलतः लाहौर की रहने वाली हैं। जब साफिया उन्हें अपनी यात्रा के संबंध में बताती हैं तो वे कुछ देर तो पुरानी यादों में खो जाती हैं और बाद में कहती हैं, तुम लौटते समय मेरे लिए थोड़ा सा लाहौरी नमक जरूर ले आना। साफिया तकरीबन साफिया तकरीबन पंद्रह दिनों तक लाहौर में रुकती हैं। इस दौरान उनके भाइयों के द्वारा उनकी खूब आवाभगत की जाती है। उन्हें ढेरों सारे उपहार भी दिए जाते हैं। अब वापस चलते समय साफिया ने सिख बीवी की जो सौगात, जो लाहौरी नमक की जो पुड़िया थी, उसे एक कागज़ में बंद कर दिया था। और जब उसने यह बात अपने भाइयों को बताई तो उन्होंने कहा कि यहाँ से नमक ले जाना तो गैर कानूनी है। तो यह देख करके वे बड़ी भावुक हो उठती हैं और कहती हैं, मैं सोना चांदी थोड़ी ले जा रही हूँ, कस्टम वाले भी तो आखिरकार इंसान हैं, मुझे विश्वास है कि वह इस तोहफे को ले जाने देंगे। अब साफिया भारत जाने के लिए तैयार है। साथ में एक किनुओं की भरी टोकरी भी है जिसे उसने किसी को उपहार स्वरूप देना है। थोड़ी देर कसम कसमे रहने के बाद वह सोचती है कि क्यों न इन किनुओं के नीचे ही नमक की पुड़िया छिपा दी जाए। वह हर सूरत में सिख बीबी का जो तोहफा था उसे ले जाकर के रहेंगी, यह उन्होंने मन में दृढ़ निश्चय कर लिया था। आधी रात तो इसी सोच विचार में कट गई। रात को स्वप्न में भी सिख बीबी ही दिखाई देती हैं और जैसे कि सपोज करो वो पूछती हैं, साफिया तुम मेरी सौगात लाई हो? तो नींद में ही अचानक ठंडे किनुओं पर उनका हाथ लग जाता है और वे जाग करके अपने आप को प्रथम श्रेणी के प्रतीक्षालय में पाती हैं, वेटिंग रूम में बैठ गई हैं। अब साफिया का ध्यान किनुओं की टोकरी पर है जिसके नीचे नमक की पुड़िया रखी हुई है, उसी पर उनका ध्यान केंद्रित है। चेकिंग प्लेटफार्म पर आते ही साफिया के सामान की भी चेकिंग होने लगी। अब मन ही मन में वह निश्चय कर चुकी थी कि वह नमक छिपाकर कदापि नहीं ले जाएंगी। तभी एक अधेड़ उम्र के कस्टम अधिकारी से उनका मुकाबला होता है। उससे बातचीत होने पर उन्हें ज्ञात होता है तो बताता है कि मेरी जन्मभूमि भी दिल्ली ही है। विभाजन के समय से मैं यहाँ रह रहा हूँ, विभाजन के समय से मैं यहाँ रह रहा हूँ, वो बताता है। और इस प्रकार से जब बातचीत होती है तो कस्टम अधिकारी के सामने जब वह नमक की पुड़िया ले जाती हैं तो वो सोचती हैं कि इसे मैं छिपा करके नहीं ले जाऊंगी। तो वह बोला, कस्टम मोहब्बत को नहीं रोक सकती। अब रेल के सरहद पार करते ही भारतीय पुलिस रेल में सवार हो जाती हैं। अमृतसर आते ही यात्रियों के सामान की चेकिंग होने लगी है। तभी वहां पर साफिया ने एक बंगाली जैसे लगने वाले एक कस्टम अधिकारी को देख करके नमक के पुड़िया की सारी कहानी सुना डाली। उसने अपना सारा वृत्तांत सुना डाला है कि मैं यह पुड़िया किसके लिए ले जा रही हूँ, क्यों ले जा रही हूँ, कैसे ले जा रही हूँ। इस प्रकार का विवरण उसने सारा कस्टम अधिकारी को बता दिया। तो कस्टम अधिकारी भी उसकी बातों से प्रभावित हुआ और उसने कहा, चलो थोड़ी देर के लिए चाय चाय पी लीजिए पी ली जाए। ये इस उद्देश्य से वह साफिया को कैंटीन पर ले गया। कस्टम अधिकारी सोचता है कि जब दो सीमा पार के देशों के लोगों के मन में इतना प्यार है तो निश्चित रूप से एक दिन दोनों की शत्रुता अवश्य ही मित्रता में परिवर्तित हो जाएगी, अवश्य ही मित्रता में परिवर्तित हो जाएगी। लाहौर का किला भी एक दिन जो है लाल किले से समानता करेगा, वो मन में सोचता है। वह चाय पीते हुए बोला, मेरा वतन भी ढाका है और विभाजन के समय से ही मैं भारत आ गया था। वह बोला, अपने वतन की चीज़ों का स्वाद निराला होता है, मेरे वतन के नारियल का स्वाद भी बड़ा अनुपम है। उसने वह पुड़िया साफिया के हाथ से लेकर के उसके बैग में डाल दी। तो बच्चों, इस कहानी के माध्यम से हमें यह प्रेरणा मिलती है कि मानव का मानव से प्रेम ही सच्ची मानवता है। जाति, धर्म, वर्ग, समुदाय की भेदभाव रूपी रेखा से ऊपर उठकर ही मानव उन्नति के शिखर पर चढ़ सकता है। तो इसे आपने ढंग से पढ़ा, इसे आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, share करें। धन्यवाद।